Hello everyone, welcome to Mission Gurukul. Mission Gurukul के 10 to 15 minute current affairs में आपका स्वागत है। आज का हमारा फोकस 14 May के न्यूज़ पे रहेगा, तो बिना डिले के शुरू करते हैं। सबसे पहले industrial relation, labour laws and social security in India से रिलेटेड न्यूज। न्यूज में क्या है कि बीएमएस ने प्रोटेस्ट किया है कि लेबर लॉ जो सस्पेंड हुए हैं तीन स्टेट्स में, उनसे रिलेटेड। तो बीएमएस क्या है? तो भारतीय मजदूर संघ, ये पार्ट है आपका ट्रेड यूनियन के चैप्टर के, जो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर रहे हैं। तो यहाँ से एक स्टैटिक क्वेश्चन लेके आते हैं कि ये जो इंडियन लेवल पे जो ट्रेड यूनियंस है वो किन किन पार्टी से एफिलिएटेड है। तो all India trade union Congress, ये सीपीआई से एफिलिएटेड है, तो हाँ बिल्कुल सही है। INTUC Indian National Trade Union Congress, ये सीपीएम से रिलेटेड है, तो नहीं, ये कांग्रेस से रिलेटेड है। वहीं अब बात होती है बीएमएस की, भारतीय मजदूर संघ, तो ये बीजेपी से रिलेटेड है, तो हाँ बिल्कुल सही। तो यहाँ रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा हो गया? सीपीएम, इसका जो रिलेटेड या फिर जिस एफिलिएटेड जो आपका ट्रेड यूनियन है उसका नाम है CITU, centre for Indian trade union. अब चलते हैं दूसरे न्यूज़ की तरफ। दूसरा न्यूज़ ये रहा कि हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर है एस जयशंकर, उन्होंने एससीओ का मीटिंग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू अटेंड किया। तो एससीओ बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है और जब भी इंटर, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का बात आ जाता है तो यूपीएससी उसको कान खड़े करके देखता है और उससे क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। हर साल एक न एक क्वेश्चन आता ही रहता है और बहुत बार पूछा जा चुका है ऐसे क्वेश्चंस। तो इसके बारे में एक क्वेश्चन देख लेते हैं कि which of the following statement is incorrect regarding SCO. तो क्या इसका क्रिएशन 2003 में हुआ था, इसकी मेंबरशिप 8 कंट्रीज में है, इंडिया पाकिस्तान बोथ मेंबर है, और क्या इनिशियली इसमें 5 मेंबर थे और 6 मेंबर जिन्होंने ज्वाइन किया था वो उज़्बेकिस्तान था। तो देखते हैं इसके बारे में डिटेल न्यूज, तब तक आप कमेंट करके इसका आंसर बताइए। तो इसका फॉर्मेशन आपका 2001 में हो गया था, लेकिन ये फोर्स में आया है 2003 में। मेंबर्स कौन-कौन से हैं? इनिशियली ये 5 मेंबर्स थे, उसके बाद उज्बेकिस्तान ऐड हुआ, इंडिया और पाकिस्तान 2017 से इसके मेंबर्स बने हैं। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो इसका आंसर तब तक तो आपको पता चल ही गया कि it was created in 2003। इसका मिशन क्या है, एम क्या है, वो हमने यहाँ लिख दिया है, वो आप पढ़ लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि जो चार आयुर्वेदिक ड्रग हैं उस पर टेस्टिंग चल रही है। तो हम लोग इसके इम्प्लीमेंटेशन एस्पेक्ट को देख लेते हैं। जैसे कि नीम का क्वेश्चन हमेशा से पूछा जाता आ रहा है पिछले दो तीन सालों से कि नीम के यूजेस क्या हैं। वैसे ही अश्वगंधा या फिर गुदुची, इसका भी आपका यूजेस पूछा जा सकता है। तो इसको ऐसे न्यूजेस जो इम्प्लीमेंटेशन एस्पेक्ट है उसको आप छोड़ा नहीं कीजिए। तो अश्वगंधा क्या कोल्ड में यूज होता है, कौन सा गलत स्टेटमेंट है, ये कमेंट करके बताइए। तब तक हम चारों ड्रग्स के यूजेस देख लेते हैं। तो जो न्यूज में रहा उसको आप ऐसे टेबुलर फॉर्मेट में इसको बना के इसको याद कर लीजिए। याद नहीं कर लीजिएगा तो दो तीन बार रिवाइज कर लीजिए, आपके दिमाग में बैठ जाएगा। तो अश्वगंधा क्या है, एक पत्ता है जिसका यूज कोल्ड, कफ और वायरल इन्फेक्शन ठीक करने में यूज होता है। गुदुची एक रूट है जिसका एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज है, एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज है और रेस्पिरेटरी इश्यूज और डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स ठीक करता है। वहीं पिपाली वैसा ही ब्लड सर्कुलेशन और अस्थमा, ये एक हर्ब है लेकिन जिसका रूट यूज करते हैं हम लोग। यहीं यशति मतु, तो ये एक स्टेम है, तना जिसे बोलते हैं, और इस ये सोर थ्रोट इरिटेशन ठीक करने में काम आता है, साथ ही कल्स, कफ और अल्सर को भी फाइट करता है। तो यहाँ पे गलत ऑप्शन क्या हो गया, तो ये यशति मतु ये आपका अस्थमा नहीं है, इसका आंसर पिपाली है। तो ये आपका रॉन्ग स्टेटमेंट है, तो इसका आंसर डी हो गया। चलिए चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है कि सबसे बड़ा न्यूज आया है यहाँ पे। सबसे बड़ा न्यूज क्या है, आत्मनिर्भर अभियान, आत्मनिर्भर भारत अभियान। इसके बारे में हमने कल भी देखा था। ये खुद में इतना बड़ा न्यूज है कि इसको बहुत ही डिटेल में डिस्कस करें तो मिनिमम तीस से पचास क्वेश्चन तो बनेंगे ही। तो <clears throat> इसमें बात की गई है फाइव पिलर्स ऑफ इकोनॉमी, जिससे कि हम सेल्फ रिलायंट बन सकते हैं। तो उसमें पांच पिलर्स क्या-क्या हैं, इकोनॉमी है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, technology driven system, demography and demand. तो आपको ये सारे पिलर्स को ध्यान में रखना ही है। साथ ही साथ जो अनाउंसमेंट हो रहे हैं उसको आपको करंट या फिर आपके स्टैटिक पार्ट है उससे लिंक करना है। कल हमने बताया था कैसे इसको स्टैटिक पार्ट से आप लिंक करके पढ़ सकते हैं, ईपीएफ एक्ट से इससे क्वेश्चन बनाए थे। तो कीवर्ड्स क्या आ जाते हैं वो मैं दे दे रहा हूँ। ये कीवर्ड्स जहां भी मिले उनको आपके जो नोट्स हैं, मुद्रा के बारे में, मुद्रा स्कीम के बारे में आपके जो नोट्स हैं उसको रिवाइज कर लीजिए। प्रधानमंत्री आवास योजना से रिलेटेड है जो है उसको रिवाइज कर लीजिए। One nation one ration card, देखिए ये सारे जो कीवर्ड्स है इन पे क्वेश्चन बन सकता है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये आपका जो अनाउंस हुआ है आत्मनिर्भर भारत अभियान, इससे रिलेटेड ये करंट अफेयर्स है, क्योंकि ये सारे जो करंट अफेयर्स हैं ये सारे पुराने हो चुके हैं, लेकिन आपको लगेगा कि यह यूपीएससी ने दो तीन साल पुराना पूछा है, लेकिन ये अभी के लेटेस्ट है। वैसे ही मैंने कल के भी कीवर्ड्स दे दिए हैं, उसको भी आप नोट करके एक बार रिवाइज कर लीजिए अपने नोट्स से। और मैं बता देता हूँ, कल जैसे स्टैटिक पार्ट से लिंक किया था, इस बार डायनेमिक पार्ट से लिंक करते हैं। जैसे मुद्रा कीवर्ड है तो उसमें क्या क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है कि which of the following is incorrect regarding Pradhan Mantri Mudra Yojana. तो क्या इस मुद्रा हैज बीन सेटअप, मुद्रा का फुल फॉर्म आप इंटरनेट से देख के आप कमेंट कीजिए या जिनको पता है वो कमेंट कीजिए। Mudra has been set up as NBFC to implement this scheme, Mudra scheme. तो हाँ जी बिल्कुल सही है ये बात। It will it it's third statement देखते हैं, क्या शिशु लोन पचास हजार तक, किशोर लोन पांच लाख तक और तरुण लोन पांच लाख से दस लाख तक अवेलेबल है। तो हाँ ये भी सही है। इसी में शिशु लोन में थोड़ा सा चेंजेज हुआ है, तो वो आपका जब आप इससे लिंक करेंगे तो आपको वो पता चल जाएगा। क्या कोई कोलेटरल रिक्वायर्ड नहीं है दस लाख तक लोन लेने के लिए? तो हाँ जी सही है। अगर वुमेन लोन ले रहे हैं तो 25 बीपीएस यानी 0.25% तक का डिस्काउंट मिलता है। तो इसमें गलत स्टेटमेंट ये था क्योंकि इसमें एग्रीकल्चरल लोन्स नहीं आते हैं, तो स्टेटमेंट बी इसका सही आंसर होगा। और दूसरा एक और, जैसे इसमें प्रधानमंत्री आवास योजना भी कीवर्ड आ रहा है तो उससे भी रिलेटेड एक देख लेते हैं करंट से लिंक करके क्वेश्चन। तो प्रधानमंत्री आवास योजना इसमें क्या है कि तीन टाइप के लोग होंगे जिनको मिलेगा इसमें फायदा। तो E W S economically weaker sections, low income group, middle income group, तो जिनके पास पक्का हाउस नहीं है क्या वो अवेल कर सकते हैं? तो हाँ बिल्कुल सही। इसमें चार कंपोनेंट हैं, तो चार कंपोनेंट ये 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 हैं। सी एल एस एस सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें, क्रेडिट लिंक सब्सिडी स्कीम क्योंकि इसी से रिलेटेड चेंजेस हुए हैं, अफोर्डे अफोर्डेबल हाउसिंग प्लान और बी बी एल सी, इसका मतलब हुआ beneficiary led construction. All four component are central sector schemes. जैसे आप इकोनॉमी पढ़ेंगे तो सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स होता है, सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम होता है। तो सी एल एस एस सिर्फ और सिर्फ आपका सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, बाकी सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है। तो ये स्टेटमेंट आपका रॉन्ग हो गया। वहीं आप चलते हैं नेशनल हाउसिंग बैंक एंड हुडको है, वो आपका इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है, तो ये भी सही हो गया। तो इससे क्या हुआ कि आपको तीन चार फैक्ट जो आपने देखे ये तो आपके एडिशन हो गए ना। आपको अगर नहीं भी आपके पास नोट्स हैं तो प्रधानमंत्री आवास योजना में आप चार इंपॉर्टेंट फैक्ट्स लिख सकते हैं। अब बात आई पीएम किसान की। देखिए पीएम किसान भी है, आज हम लोग डायनेमिक टॉपिक से इसको लिंक करके बता रहे हैं। तो पीएम किसान में क्या है, पीएम किसान में आपका है कि it is a central sponsored scheme. क्या साठ हजार तक उसमें बेनिफिट मिलता है, उसमें एक एग्जम्प्टेड लिस्ट है, तो एग्जम्प्टेड लिस्ट में क्या इनकम टैक्स तीन साल तक जो भरे हैं वो एक्सक्लूडेड लिस्ट में आते हैं या एग्जम्प्टेड, एग्जम्प्टेड नहीं, इसको एक्सक्लूडेड बोलना ज़्यादा सही रहेगा क्योंकि एक्सक्लूडेड ही वहाँ स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है। और एग्जम्प्टेड और एक्सक्लूडेड में हम लोग डिफरेंस भी देखेंगे जब ईपीएफ एक्ट में आएंगे। और प्रोफेशनल लाइक डॉक्टर इंजीनियर चाहिए, इनको भी एक्सक्लूजन लिस्ट में रखा गया है, तो हाँ बिल्कुल सही है, लेकिन यहाँ थ्री ईयर नहीं, सिर्फ लास्ट असेसमेंट में भी अगर कोई इनकम टैक्स पेबल आदमी है तो उसको पीएम किसान का फायदा नहीं मिलता है, और बाकी सारे इसमें सही स्टेटमेंट है। तो इसका आंसर क्या हो गया आपका, सी हो गया। तो चलिए अब चलते हैं करंट एंड मिसलेनियस टॉपिक की ओर। तो करंट एंड मिसलेनियस टॉपिक में डब्ल्यू एच ओ बहुत न्यूज़ में रहा है। चाइना और ताइवान का जो इशू चल रहा है उसमें यूएस बात कर रहा है ताइवान को डब्ल्यू एच ओ में इंक्लूड करने के लिए, तो वो उस तरीके से न्यूज़ में रहा है। और साथ ही साथ उन्हों-, उन्होंने जो ड्रग्स टेस्टिंग शुरू कर दी है कोरोना वायरस से रिलेटेड, तो उसमें जो चार ड्रग्स हैं उनका नाम आपको ध्यान में रहने की ज़रूरत है। क्या हाइड्रोक्लोरिन मलेरिया का ड्रग है? हाँ। रेमडेसिविर को इबोला में टेस्ट किया गया है लेकिन अभी अप्रूव्ड नहीं हुआ है। उसको इनिशियली हेपेटाइटिस सी ट्रीट करने के लिए बनाया गया था, और ये जो ड्रग है ये एचआईवी में यूज होता है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान देने वाली बात है, इसको आप दिमाग में हमेशा के लिए रखे रहिए। तो चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन देख लेते हैं। डब्ल्यू एच ओ बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा है तो उससे रिलेटेड, तो क्या डब्ल्यू एच ओ सिक्स अप्रैल नाइनटीन फोर्टी एट को बना है और उसी दिन क्या डब जिस दिन वो इनकॉर्पोरेट हुआ है उसी दिन क्या वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट आपका सही है, जो उसका प्राइमरी रोल और कैसे वो काम करता है उससे रिलेटेड है, तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है। ये स्टेटमेंट आपका गलत है, ये सात अप्रैल को हुआ है। और एक और स्टेटमेंट यहाँ पे ऐड किया गया है कि स्मॉल पॉक्स को इरेडिकेट करने में इसका बहुत ही बड़ा रोल रहा है और small pox is only infectious disease to have been eradicated, तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। और अब इंटरफेरॉन की बात हुई थी, इंटरफेरॉन को यूज करते हैं हम लोग एचआईवी ट्रीटमेंट में, तो इंटरफेरॉन से रिलेटेड एक क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें चार स्टेटमेंट दिए गए हैं इंटरफेरॉन से रिलेटेड, आप बताइए कि कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हैं। तो इंटरफेरॉन क्या एक प्रोटीन है जो कि आपका बॉडी नेचुरली प्रोड्यूस करता है, तो हाँ बिल्कुल सही बात है। इसका ट्रीटमेंट कैंसर में यूज होता है या वायरस इन्फेक्शन में यूज होता है, तो हाँ बिल्कुल सही, दोनों में यूज होता है। तो इसका आंसर क्या हो गया, ऑल ऑफ द अबव. एक और इंडेक्स की बात हुई है, इंडेक्स क्या है, ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स, जिसको रिलीज कौन करता है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। इंडिया का रैंक 74 रहा है, टॉप स्वीडन रहा है। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के और भी सारे बहुत सारे ये रिपोर्ट निकालता है, तो जो ग्लोबल से रिलेटेड है वो सारे आपको रिपोर्ट हमने यहाँ दे दिए हैं। तो ग्लोबल कंपिटिटिव इंडेक्स रिपोर्ट या फिर information technology report, gender gap report, risk report और ट्रैवल एंड टूरिज्म रिपोर्ट और इनेबलिंग ट्रेड रिपोर्ट, ये सारे रिपोर्ट आपके वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम निकालता है। तो ऐसा नहीं लगने लगना चाहिए आपको कि ग्लोबल से रिलेटेड सारे आपके रिपोर्ट है वो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम निकालता है, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो हम लोग और एक क्वेश्चन करके देख लेते हैं, इसमें से कौन इनकरेक्टली मैच्ड है वो बताना है आपको। क्या ग्लोबल हंगर इंडेक्स आपका I F P R I निकालता है, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स इंस्टेड निकालता है, तो ये भी स्टेटमेंट सही है, ये भी स्टेटमेंट सही है। Global financial stability report I M F निकालता है, तो ये भी सही है। ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट ये आपका डब्ल्यू ई एफ नहीं निकालता है, तो डब्ल्यू वर्ल्ड बैंक निकालता है। तो एक टाइप से आपको जितने भी ग्लोबल से रिलेटेड है वो एक जगह आपको रिपोर्ट्स मिल गए हैं, तो इसको आप नोट कर सकते हैं और साथ ही कंपेयर भी कर लिए। देखिए global financial stability report, global economic prospect report लगातार दो बार पूछे जा चुके एग्जाम्स हैं, एक बार इस साल पूछा गया, एक बार नेक्स्ट ईयर पूछा गया। तो चलिए अब थोड़ा सा बोनस फैक्ट्स भी देख लेते हैं। बोनस फैक्ट्स में आपका ग्लोबल फॉरेस्ट रिसोर्स असेसमेंट भी आया है जो यूनाइटेड नेशन के एफ ओ ए डिवीजन ने लॉन्च किया है। उसमें बताया गया है कि रेट ऑफ फॉरेस्ट लॉस जो है वो डिक्लाइन हुआ है और अफ्रीका में सबसे ज़्यादा लॉस होता है नेट फॉरेस्ट लॉस, एशिया में सबसे ज़्यादा गेन हुआ है। ये रिपोर्ट बहुत बड़ी है, इसको कभी हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे क्योंकि ज्योग्राफी हमारा टॉपिक नहीं है, इसलिए हम लोग इसको बहुत ही ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं। Archaeological survey of India news में रहा है, तो इससे रिलेटेड यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है। ये फाउंडेड इन 1861 बाय अलेक्जेंडर कनिंघम और किस मिनिस्ट्री के अंदर है? मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर है। अब थोड़ा सा पीसीएस रिलेटेड वन लाइनर्स देख लेते हैं। टूर और ऑफ ड्यूटी की बात चल रही है, जिसमें कि कॉमन सिटीजन को तीन साल का शॉर्ट सर्विस दिया जाएगा इंडियन आर्मी में। फिर बात चल रही है इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप, तो क्या है ये? तो ये agile self sufficient combat formation जो कि ये बैटल ग्रुप्स हैं, इसको स्टेटमेंट आप पढ़ लीजिए, ये बहुत ज़्यादा बड़ा चीज़ नहीं है। और आखिरी में हम लोग देख लेते हैं वोकल्स फॉर लोकल, ये हमारे प्रधानमंत्री ने बात की थी और ये आपका जो पैकेज लॉन्च हुआ है उसका पार्ट है। तो इसमें खादी, खादी से रिलेटेड भी क्वेश्चन आ चुका है कि खादी का एम या मिशन क्या है, यूपीएससी में पूछा जा चुका क्वेश्चन है। तो Khadi has came forward for this कि हाँ हम लोग वोकल्स का जो लोकल जो लोग हैं उनका वोकल बनेंगे हम, यानी उनको हम लोग रोजगार देंगे, उनका जो भी काम है उसको हम लोग आगे लेके आएंगे। तो वहाँ यहाँ एक और स्कीम की बात होती है तो प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम की, तो उसको भी आप लोग पढ़ लीजिए। और आज के लिए बस इतना ही। आज हम लोगों ने देखा कि कैसे करंट अफेयर से डायनेमिक टॉपिक भी लिंक हो सकते हैं जो कि एक दो साल पुराने भी हैं। तो मिलते हैं फिर से कल इसी time daily ten to fifteen minute current affairs session में।